हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे division का Part 3। कल जो मैंने पार्ट 1 और पार्ट 2 अपलोड किए थे उसमें क्या था, basic था division का कि किस तरह से division करते हैं। division को हिंदी में भाग करना भी बोलते हैं। तो भाग के जो सम्स थे, सवाल थे, वो मैंने करवाए थे आपको, जिसमें आपको बताया था कि किस तरह से जब आप शुरुआत करते हो divide करने की तो कैसे करना आपको, ठीक है। आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। कल जो मैंने करवाया था यहाँ पर सिर्फ 2 डिजिट्स को लेके था। आज मैं आपको बताऊंगी कि 2 से ज्यादा कितने भी हो जाएं, चाहे 3 हो जाएं, 4 हो जाएं, 5 हो जाएं, 6, 7, कितने भी हो जाएं, आपने घबराना नहीं है और division आराम से करते चले जाना है, ठीक है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगी कि ये जो अंदर वाला, कल मैंने आपको बताया था कि ये डिविडेंड होता है, ठीक है। तो डिविडेंड की जो फर्स्ट डिजिट है अगर वो डिवाइजर के डिजिट से बड़ी है तो, तो ठीक है, लेकिन अगर वो डिवाइजर से छोटी है तो हमें कैसे करना है, ठीक है। अब इसमें क्या है, हमारा ये रहा डिवाइजर। कल मैंने बताया था कि इसको डिवाइजर बोलते हैं। ये जो डिवाइजर है, ये डिजिट जो है हमारी इस वाले डिजिट से छोटी है, तो हमने 1 डिजिट है तो 1 डिजिट को ही पहले देखना है। अगर ये बड़ा है ये छोटा है तो समझ लो कि इससे divide हो जाएगा, है ना। तो अगर यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर अगर 2 है तो फिर 2 से नहीं होगा, क्योंकि 3 का टेबल हमें गिनना, तो 3 1 द, क्या होता है, 3 होता है, ठीक है ना। 3 1 ज़ा 3 होता है तो कैसे करेंगे आप, नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पर 2 होगा तो फिर हमें 2 को लेना पड़ता है। वो भी मैं आज आपको बताऊंगी। कल भी वैसे आपको 2 डिजिट वाले समय मैंने बता दिया था, बट फिर भी जब ज़्यादा डिजिट्स आएंगी तो कैसे आपने करना है वो आप, आपको बता देती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका डिविडेंड है, ये जो बीच वाला है पार्ट, इसमें आपने देखना है कि जो फर्स्ट डिजिट है, ये फर्स्ट डिजिट है ना, डिवाइजर में कितनी है। यहाँ भी कई बार 1 के बजाय 2 3 4 5 भी हो सकती है यहाँ पे, ठीक है। वो मैं आपको आगे आने वाली वीडियोस में बताऊंगी। अभी मैं आपको सिंगल डिजिट को ही यहाँ पे लेके चल रही हूँ, क्योंकि अभी मैं आपको सिर्फ रूल्स को बता रही हूँ कि कैसे करनी है आपको division, ठीक है। तो अगर हम 3 का टेबल गिनेंगे तो 4 के साथ कैसे आएगा आपको पता है ना। कल के, अ, अगर वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो पार्ट 1 और पार्ट 2 अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लेना, क्योंकि अगर आपको बिल्कुल भी division नहीं आती है तो इससे स्टार्ट करोगे तो थोड़ा सा टफ हो जाएगा, क्योंकि मैंने उसमें बिल्कुल ही शुरुआत का बताया है। तो यहाँ पर 3 का टेबल गिनेंगे तो 4 आना चाहिए या फिर 4 से नीचे आना चाहिए। तो 3 वन ज़ा 3, तो 3 1 लिख दिया आपको, 3 वन ज़ा 3 आ गया, ठीक है। टेबल गिनना है, इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे, 4 में से 3 सब्ट्रैक्ट किया तो आ गया हमारा 1। तो ऊपर से क्या करेंगे, ऊपर से हम 6 को नीचे लेकर आएंगे, ठीक है। 6 को नीचे लेकर आए, अब हमारा बन गया 16। अब हम 3 का टेबल गिनेंगे और जैसे ही हम 16 से पहले या 16 आना चाहिए हमारा answer, ठीक है, गिनते हुए टेबल जो है। तो अगर 16 से ऊपर जा रहा है तो नहीं, उससे नीचे ही आना चाहिए या फिर यही सेम आना चाहिए। तो कैसे करेंगे, 3 वन ज़ा 3, 3 टू ज़ा 6, 3 थ्री ज़ा 9, Three four are twelve and three five are fifteen, three six are eighteen. तो थ्री सिक्स कितने होते हैं? एटीन, ठीक है। तो हम थ्री सिक्स को नहीं थ्री फाइव को लेंगे, क्योंकि हम एटीन इसके नीचे नहीं लिख सकते ना। सिक्सटीन में से एटीन आप माइनस कर ही नहीं पाओगे। तो कितना आएगा यहाँ पे? Three five are fifteen, three five are fifteen, ठीक है। इसको फिर से सब्ट्रैक्ट करेंगे, सिक्स में से फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आया answer? वन, ठीक है। वन में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कितना? जीरो, तो मतलब क्रॉस लगा देंगे। और ऊपर से अपना नेक्स्ट डिजिट जो है टू, उसको हम नीचे ले आएंगे। कल तो मैंने सिर्फ आपको टू डिजिट्स तक बताए थे, आज थ्री फोर तक भी बताऊंगी, ठीक है। इवन फाइव डिजिट्स तक भी बताऊंगी आपको। तो यहाँ पर क्या है, ट्वेल्व आ गया। और ये भी बताऊंगी कि चैक कैसे करना है कि आपका answer ठीक भी है कि नहीं, ठीक है। तो अगर हम अब थ्री का टेबल गिनेंगे तो देखेंगे ट्वेल्व तक आता है या उससे कम आता है। Three one are three, three two are six, three three are nine, three four are twelve, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व। तो टू में से टू को माइनस किया तो जीरो आया, मतलब क्रॉस लगाएंगे। वन में से वन को माइनस किया तो जीरो आया, मतलब क्रॉस लगाएंगे। और कल जैसे मैंने आपको बताया था उसी तरह से ही हम चैक भी कर लेंगे कि हमारा ये answer ठीक भी है कि नहीं ठीक है। जो हमने 154 answer लिखा, अगर हमें टेबल पढ़ने में या किसी चीज़ को करने में लिखने में कोई आ, हमारी जो है कुछ आ जाती है, दिक्कत आ गई, मतलब कि कोई गलती हो गई हमसे, तो जब हम चैक करेंगे तो तब हमें पता चल जाएगा कि हमने ठीक किया या नहीं। तो कल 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 वाली वीडियो के अकॉर्डिंग आपको पता चल गया होगा कि ये जो क्वोशेंट है, क्वोशेंट को किससे मल्टीप्लाई करते हैं, इस डिवाइजर से करते हैं, ठीक है। तो ये क्वोशेंट आ गया 154 और उसको मल्टीप्लाई किया थ्री से, ठीक है। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व मतलब वन ऊपर टू नीचे। अगर आपको मल्टीप्लिकेशन नहीं आती है तो आप मेरी मल्टीप्लिकेशन वाली सीरीज जो है वो देख लीजिए मेरे चैनल पर, तो आपको पता चल जाएगा कि मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, ठीक है। यहाँ पे वन जो कैरी ओवर आ गया, three five ज़ार fifteen, fifteen and one sixteen, तो फिर से वन ऊपर और सिक्स नीचे, ठीक है। और three one ज़ार three, three plus one four, तो फोर सिक्सटी टू आ गया। देखो यहाँ पे ये फोर सिक्सटी टू है और यहाँ पर भी डिविडेंड जो है वो हमारा फोर सिक्सटी टू है। तो जब ये हमारा क्वोशेंट को जब हम डिवाइजर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा ये answer आना चाहिए, ठीक है। और एक सम मैं आपको और करवाऊंगी इस तरह का जिसमें कि फोर डिजिट होंगे, इसके बाद वो भी एंड में जो है वो क्रॉस आ जाएंगे। फिर इसके बाद एक सम और करवाऊंगी, थ्री सम्स ही करवाने हैं मेरे को इस वीडियो में आपको। और जो नेक्स्ट सम होगा थर्ड वाला, उसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि ये वाली चीज जो है ना, रिमाइंडर, रिमाइंडर जो है वो कुछ ना कुछ नंबर आता है जैसे, ठीक है, तो उसको हम कैसे फिर चैक करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है।
तो ये हमारा आ गया। ये देखिए जैसे हमने थ्री डिजिट लिए थे बीच में डिविडेंड, यहाँ पे हम डिविडेंड का क्या ले रहे हैं, फोर डिजिट्स ले रहे हैं, ठीक है, और फोर से divide करना है हमको। फाइव को देखेंगे पहले क्योंकि फोर जो है वो छोटा है और डिविडेंड का हमारा फर्स्ट जो है वन है ना। यहाँ पर जब सबसे पहले डिवाइजर को देखना है कि वन है मतलब वन डिजिट है तो वन डिजिट देखेंगे। वन डिजिट देखा तो फाइव आ गया, मतलब फाइव बड़ा है तो मतलब वो फोर से divide हो जाएगा, ठीक है। फोर टू जार तो एट होता है, तो कितना आएगा, फोर वन जार फोर, है ना। तो यहाँ पे फाइव में से फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे क्योंकि फोर वन जार फोर आया है तो वन आ जाएगा, ठीक है। ऊपर से एट को हमने नीचे ले लेना है, एट यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर हम टेबल गिनेंगे तो हमारा फोर फोर ज़ार सिक्सटीन यहाँ पे आएगा, है ना, क्योंकि अगर हम फोर फाइव ज़ार करते हैं तो वो ट्वेंटी बन जाता है जो कि एटीन से बड़ा हो जाएगा। तो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, एट में से सिक्स को सब्ट्रैक्ट किया तो आया टू, वन में से वन सब्ट्रैक्ट किया तो आया जीरो, मतलब क्रॉस भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब ऊपर से हम नेक्स्ट वाला डिजिट ले आएंगे जो कि है थ्री, तो थ्री को ले आएंगे, ठीक है। अगर हम यहाँ पर करते हैं तो हमारा आ जाएगा फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, क्योंकि अगर हम फोर सिक्स आर करते हैं तो four six are twenty four होता है, वो ट्वेंटी थ्री से बड़ा हो जाएगा तो सब्ट्रैक्ट नहीं हो पाएगा ना, तो हमें तो आगे आगे बढ़ना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो इसलिए हमने क्या करना है, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी कर लिया। तो माइनस करेंगे, थ्री में से जीरो माइनस करेंगे तो थ्री आ जाएगा, टू में से टू सब्ट्रैक्ट किया तो क्रॉस आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ गया जीरो, यहाँ पे जीरो ले आएंगे नीचे, एक एक करके डिजिट्स को नीचे ले आएंगे, जैसे जैसे एक एक यूज होता जाएगा नेक्स्ट नेक्स्ट आता जाएगा, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे आ गया थर्टी बन गया क्योंकि जीरो हमने लगाया ऊपर से लेकर आए, तो अब थर्टी, थर्टी आ गया तो फोर का अगर हम टेबल गिनेंगे तो देखिए कहाँ तक आएगा, four six are twenty four होता है, four seven are twenty eight, four eight are thirty two होता है, है ना। तो थर्टी टू तो आ नहीं पाएगा क्योंकि थर्टी है, तो क्या करेंगे फोर सेवन आर ट्वेंटी एट, ठीक है। इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना बच गया हमारा, अब ये जीरो है, यहाँ पर एट है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है। अब सब्ट्रैक्शन के सम आपको आते हैं तो क्या करेंगे, थ्री से बोरो करेगा जीरो, तो यहाँ पे बन जाएंगे टेन और यहाँ पे बन जाएगा टू, है ना। I hope आप सबको पता है, टेन में से एट जो है वो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू आ जाएगा answer, और टू में से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो आ जाएगा, मतलब क्रॉस लगा देंगे। अब यहाँ पे हमारा रिमाइंडर बच गया टू, है ना। अब पहले जितने भी सम हमने किए हैं ना उसमें हमारा रिमाइंडर हमेशा जीरो आया है, तो अब रिमाइंडर हमारा जो है शेषफल जिसको बोलते हैं, यहाँ पर हमारा आ गया टू आ गया, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे चैक करेंगे, ठीक है। इसको चैक करने का तरीका है, वो तो हमने करना ही करना है कि हमने क्वोशेंट को लिखा वन फोर फाइव सेवन और हमने डिवाइजर के साथ उसको मल्टीप्लाई कर दिया, ये तो करना ही है हमने, ठीक है। तो कैसे करेंगे, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, टू ऊपर एट नीचे। मल्टीप्लिकेशन नहीं आता तो प्लीज़ मल्टीप्लिकेशन वाली सीरीज देख लीजिए। और उसके बाद हमारा आ गया फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू ऐड किया तो ट्वेंटी टू, टू ऊपर टू नीचे, ठीक है। फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू ऐड किया तो कितना आ गया एटीन, वन ऊपर एट नीचे। फोर वन ज़ार फोर और ऊपर एक फाइव है उसको ऐड करना है, आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो हमारा आ गया फाइव एट टू एट, ठीक है, five thousand eight hundred and twenty eight हमारा answer आ गया। लेकिन हमारा five hundred, five thousand eight hundred and thirty है यहाँ पे हमारा डिविडेंड, ठीक है। तो अब हमने, हमने क्या करना है, इसमें चेक जिसमें हमारा रिमाइंडर रहता होता है ना शेषफल, रिमाइंडर को फिर ऐड कर देते हैं, ठीक है, ऐड कर देते हैं इसके अंदर, मल्टीप्लाई किया फिर रिमाइंडर को ऐड कर दिया। एट में टू अगर ऐड करेंगे तो बनेगा टेन, वन जीरो, ऐसे करते हैं ना, ऊपर लगाते हैं ना carry over, two plus one three eight and five, ठीक है। तो ये हमारा answer आ गया फाइव एट थ्री जीरो, ठीक है। तो यही है ना सेम, ये देखो यहाँ पर है। तो जब भी कभी रिमाइंडर बचता है उसको प्लस करना है आपने, ठीक है। ये ध्यान रखना बच्चों की टू को इधर मत लिख देना। जब भी कोई भी अगर सिंगल नंबर होता है और उससे पहले अगर हमने नंबर है उसमें नीचे लिख, तो समझ लो कि टू से पहले जीरो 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 है, ठीक है। क्योंकि अगर इस तरफ आप टू लिख दोगे तो इधर लिखोगे तो वो तो टू थाउजेंड बन जाएगा ना, पर हमारा जो रिमाइंडर है वो तो टू आया है, है ना। अगर उसके बाद में लिख देंगे तो टू थाउजेंड बन जाएगा, तो टू से पहले मतलब जीरो होते हैं। टू अगर ये टू है नंबर, ये और ये टू थाउजेंड है, और हमने कितना लिखना है, टू लिखना है, तो हम इस तरह से लिखेंगे, इस तरफ लिखेंगे टू, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, एक और ले लेते हैं हम रिमाइंडर वाला। ये है टू थ्री जीरो फाइव टू, ठीक है। अब इसमें क्या है, ये थोड़ा सा पिछले वाले से भी डिफरेंट है। कैसे, हमने, मैंने क्या बताया था कि आपने डिविडेंड को देखना है और अपने डिवाइजर को देखना है। डिवाइजर में कितने डिजिट है, वन डिजिट है ना, तो वन डिजिट को देखना है। सबसे पहले वन डिजिट को देखेंगे तो वो है टू, और टू जो छोटा है ना सिक्स से, तो सिक्स का टेबल आप सिक्स वन जा सिक्स करोगे, वो भी अगर इसके नीचे लिखोगे तो सिक्स बड़ा हो जाएगा और ये छोटा हो जाएगा। हमारा ऊपर वाला नंबर बड़ा होना चाहिए, क्यों? क्योंकि हमने उसमें से उसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है बेटा। तो ये जो है सिक्स का, अब हम क्या करेंगे, अब हम टू नंबर्स लेंगे। क्यों? क्योंकि टू से जा ही नहीं रहा सिक्स, सिक्स का टेबल गिनेंगे तब भी हम टू नहीं, सिक्स नहीं लिख सकते ना वन पे, तो हमने टू डिजिट को ले लेना, ठीक है। तो अब सिक्स का टेबल गिनेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर तो बड़ा हो जाएगा ट्वेंटी थ्री से, तो हम क्या करेंगे, सिक्स थ्री ज़ा एटीन लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है।
अब कैसे करेंगे हम इसको सब्ट्रैक्ट? आपको पता है थ्री में से एट सब्ट्रैक्ट हो सकता है? नहीं हो सकता। अगर आपको सब्ट्रैक्शन आती है तो कैसे करते हैं, यहाँ से टू जो है वो वन बन जाएगा और अपना जो टेंस है वो इसको दे देगा। तो यहाँ पे थर्टीन बन गया और यहाँ पे एट है, एट में से थर्टीन में से एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे। Nine, ten, eleven, twelve, thirteen. मैं बताऊंगी नहीं कि कैसे मैंने ये गिना, क्योंकि आप अब मेरे सब्ट्रैक्शन देख लेना, जो मैंने सब्ट्रैक्शन सिखाई हुई है बहुत ही ईजी तरीके से सिखाई हुई है, वहां से देख लेना, ठीक है। अब यहाँ पे बच गया था वन, वन में से वन को सब्ट्रैक्ट किया तो बच गया जीरो, मतलब क्रॉस लगा देंगे। अब ऊपर से क्या उतारेंगे, जीरो, जीरो उतरेगा ना। अब सिक्स का टेबल गिनेंगे तो क्या होगा, कैसे हो जाएगा बताइए। यस, चलो दोबारा से गिन लेते हैं। सिक्स वन जार सिक्स, सिक्स टू जार ट्वेल्व, सिक्स थ्री जार एटीन, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जार थर्टी, सिक्स सिक्स जार थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन जार forty two and six eight jar forty eight, है ना। तो सिक्स एट जार फोर्टी एट होता है ना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एट लगा देंगे फोर्टी एट, क्योंकि अगर सिक्स नाइन्स तक जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, सिक्स नाइन जार फिफ्टी फोर होता है, तो फिफ्टी फोर ज्यादा हो जाएगा ना फिफ्टी से, तो एट तक ही हमें रुकना पड़ेगा, फोर्टी एट, ठीक है। अब जीरो में से एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे, नहीं हो पाएगा, तो क्या होगा, फाइव से वो वन उधार लेगा, टेन बना लेगा खुद को और इसको ये बन जाएगा चार। फाइव बोलेगा ठीक है मैं दे देता हूँ आपको वन, उसने दे दिया। नहीं आती है बच्चों सब्ट्रैक्शन, प्लीज सब्ट्रैक्शन वाली मेरी सीरीज देख लेना, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे सब्ट्रैक्शन के भी, ठीक है। अब टेन में से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक है, और फोर बच गया यहाँ पे, नीचे भी फोर है, तो फोर में से फोर सब्ट्रैक्ट किया तो जीरो, मतलब क्रॉस लगेगा। अब आ जाएगा हमारा ऊपर से फाइव। हम एरो इसलिए लगाते हैं ताकि हमें किसी भी नंबर की कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब ट्वेंटी फाइव आ गया तो <clears throat> कैसे करेंगे, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर होता है, ठीक है, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर, क्योंकि सिक्स फाइव जार थर्टी होता है, तो थर्टी तो इसके नीचे आ नहीं सकता, ट्वेंटी फाइव के नीचे बड़ा हो जाएगा ना, तो सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर करेंगे। तो फिर से सब्ट्रैक्ट करेंगे, फाइव में से फोर को सब्ट्रैक्ट किया तो बचा वन, टू में से टू को सब्ट्रैक्ट किया तो बचा जीरो, मतलब क्रॉस, ठीक है। अब फिर से ऊपर से ले आएंगे हम, नेक्स्ट हमारा लास्ट डिजिट है ट्वेल्व, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जब हम करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका answer, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो मतलब इसमें कोई भी रिमाइंडर आपका बचा नहीं है। टू में से टू सब्ट्रैक्ट किया तो जीरो आ गया, वन में से वन सब्ट्रैक्ट किया तो जीरो आ गया। अब ये थ्री एट फोर टू, ठीक है, तो हमारा answer आ गया ये। इसको हम चैक करेंगे अब से फिर से कैसे करेंगे, थ्री एट फोर टू जो हमारा क्वोशेंट आया है, क्वोशेंट को किसके साथ हमने मल्टीप्लाई करना है, डिवाइजर के साथ। डिवाइजर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए कैसे बनता है, क्या आता है answer. Six two are twelve, one two, six four are twenty four, twenty four and one twenty five, two five, eight six are forty eight, forty eight plus two fifty five, zero, six three are eighteen, eighteen में फाइव को ऐड करिए, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, ठीक है, ट्वेंटी थ्री आ गया। ये आ गया आपका answer two three zero five two. और यहाँ पे आपका जो डिविडेंड था वो भी यही है two three zero five two, ठीक है। तो ये जब करते हैं तो ये आ जाना चाहिए। और जब कभी भी रिमाइंडर बचता है आपका तो वो आपने रिमाइंडर को प्लस कर देना है, ठीक है। आगे आने वाली वीडियोस में, वीडियोस में और भी मैं आपको बता दूंगी कि कैसे और भी प्रैक्टिस करा दूंगी आपकी, बट आप I hope आपको अभी तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर नहीं आया तो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में। दोबारा से बता देती हूँ पार्ट क्या होता है। जैसे ये जो बीच वाला होता है इसको बोलते हैं डिविडेंड, ठीक है, और जिससे हमने भाग करना होता है उसको बोलते हैं डिवाइजर, और जो हमारा भाग करने के बाद आता है answer उसको बोलते हैं क्वोशेंट, ठीक है। और फिर उसके बाद भी नीचे अगर कुछ हमारा बच जाता है यहाँ पर तो उसको बोलते हैं रिमाइंडर, ठीक है, रिमाइंडर। तो अगर हिंदी में आपको पता करना है, डिविडेंड को बोलते हैं भाज्य, और इसको बोलते हैं भाजक, और इसको बोलते हैं भागफल, मतलब भाग करने के बाद जो फल निकला, जो answer आया, मतलब फल मिला जो हमें divide करके, और इसको बोलते हैं शेषफल। शेषफल इसलिए क्योंकि ये फिर भी शेष बच गया भागफल के बाद, ठीक है। तो शेषफल को जब आप प्लस कर लोगे तो आपका answer ठीक आ जाएगा। ये चैक जरूरी कर ले, कर लिया करो division में, ताकि आपको बिल्कुल कोई कंफ्यूजन ना हो कि हमारा ठीक होगा नहीं होगा, क्योंकि आपका ठीक ही होगा, ठीक है। तो चलिए करते हैं आज का वीडियो यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। अगले आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से टू डिजिट्स के साथ भी आप जो divide कर सकते हो, है ना, और रिमाइंडर को और भी जैसे कैसे यूज कर सकते हो, किस तरह से उसको प्लस करना है, प्रैक्टिस और दे दूंगी एक दो सम्स में, सो that आपको पूरी अच्छी तरह से समझ आ जाए। I just don't want कि आपको कोई भी कंफ्यूजन रहे division के बारे में। तो चलिए करती हूँ आज का वीडियो यहीं पे एंड। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care of yourself.